विद्वान सत्र न्यायाधीश दिनेश चंद्र थपलियाल की अदालत ने गैर इरादतन हत्या के मामले में दो सगे भाई प्रकाश पिता राधेलाल बुराड़े 35 वर्ष और उसके छोटे भाई कृष्णा उर्फ भूरू पिता राधेलाल बुराड़े 26 वर्ष ग्राम भानेगांव निवासी को पाँच पाँच वर्ष के सश्रम कारावास और दो दो हजार रुपए के अर्थदंड से दंडित किया है। किरनापुर थाना क्षेत्र के आने वाले ग्राम भानेगांव में यह घटना दो साल पहले वैवाहिक कार्यक्रम के दौरान घटित हुई थी।
अभियोजन के अनुसार 27 फरवरी 2020 को ग्राम भानेगांव के नारायण कुथे व संजय कुथे के भांजे दिनेश नागतोड़े की शादी थी, जिसकी बारात ग्राम डोरली से भानेगांव आई थी। जनवासे से बारात निकलने के बाद बारात में नाच गाना चल रहा था। बारात भानेगांव बस स्टैंड दुर्गा चौक मंदिर के पास पहुंची थी कि दूल्हा उतरकर पूजा करने गया था। बारात में नारायण कुथे भी शामिल था, वह भी नाच रहा था। बारात में चल रही घोड़ी को प्रकाश बुराड़े और उसका भाई कृष्ण बुराड़े लेकर चल रहे थे। नारायण कुथे ने घोड़े वाले कृष्णा उर्फ भूरू से घोड़ा नचाने के लिए कहा, तभी कृष्णा उर्फ भूरू ने नारायण को चाबुक से मारा तो नारायण रोड पर गिर गया। प्रकाश बुराड़े ने भी नारायण को लात मार दिया था। रोड पर गिरने से नारायण बेहोश हो गया था, जिसे तुरंत ही अस्पताल लेकर गए थे। डॉक्टरों ने चेक करके नारायण को मृत घोषित कर दिया था। नारायण की मौत हो चुकी थी। इस घटना की रिपोर्ट मृतक नारायण के भाई संतोष कुथे ने किरनापुर पुलिस थाने में की थी। मर्ग जांच के उपरांत इस मामले में प्रकाश बुराड़े और उसके भाई कृष्णा बुराड़े के विरुद्ध धारा 302-34 के तहत अपराध दर्ज किया गया था। इस मामले में दोनों भाई को गिरफ्तार करके न्यायालय में पेश किया गया और विवेचना के अनुसंधान के उपरांत अभियोग पत्र विद्वान अदालत में पेश किया गया था। विद्वान सत्र न्यायाधीश दिनेश चंद्र थपलियाल की अदालत में चले इस मामले में प्रकरण में आई संपूर्ण साक्ष्य, तथ्य व परिस्थितियों को अभियुक्त प्रकाश और उसके भाई कृष्णा के विरुद्ध धारा 302 सहपठित धारा 34 के तहत दंडनीय अपराध का आरोप प्रमाणित नहीं हो पाया। विद्वान अदालत ने इस मामले में दोनों आरोपी प्रकाश और उसके भाई कृष्णा को धारा 302 ऑब्लिक चौंतीस के तहत अपराध से दोषमुक्त करते हुए उसके स्थान पर धारा 304 अपराध में दोषी पाते हुए उन्हें पाँच वर्ष का सश्रम कारावास और प्रत्येक को दो दो हजार रुपये अर्थदंड से दंडित किया है। विद्वान अदालत ने अर्थदंड की राशि जमा होने पर तीन हजार रुपये क्षतिपूर्ति स्वरूप मृतक नारायण के विधि वारिसों को दिए जाने हेतु आदेश पारित किए हैं।